हेलो दोस्तों मैं मुंशी प्रेम चंदर की एक और कहानी आपके लिए लेकर आई हूँ इस कहानी का नाम है जंजाल ये कहानी आपको अच्छी लगे तो प्लेज इसे लाइक, शेयर एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना चलिए कहानी की तरब बढ़ते हैं दबाने से इच्छाए समाप्त हो जाती है, हमें इसमें संदे है संबभ है कुछ मामलों में ऐसा होता हो, लेकिन प्राया सहिंशीलता बंधा बाकी तरह आंधी की पूर पीठिका हुआ करती है पारबती को अपने पती के साथ रहते हुए पांच साल से जादा हो गए लेकिन उसने उनसे कभी कोई फरमाश नहीं की यदि वो कभी दवी जावान से या परोग शुरूप से किसी गहने या कपड़े की चर्चा करती तो सुरेंदरनाथ अतियंत बेवसी के साथ कहते मेरी आमदनी और खर्च का हिसाब तुमारे हाथ में है यदि इसमें कोई गुंजाइश दिखाई दे तो जो चाहे चीजें बन वालो इससे अधिक प्रसनता की बात मेरे लिए क्या होगी कि तुम्हें गहनों से सजी देखूँ ये अतर सुनकर पारवती से जुका लेती और सोचती कि मैं सारी उम्र यूही नंगी बुच्ची बनी वैटी रहूंगी कभी सोचती कि ये खर्च ना करूँ इस मद में कमी करूँ लेकिन चूल कभी ठीक नहीं बैठती थी उसके पास पहले के भी कुछ गहने थे लेकिन वो उन्हें भी नहीं पहनती थी तो यहार या उत्सम में भी वो प्राया साधी साड़ी पहन करी रह जाती थी वो अपनी महरी और पडोसनों को दिखाना चाहती थी कि उसे गहनों की भूक नहीं है लेकिन ये इस समय अपने दुर्भाग और पती की निर्धनता की घोसना थी उसे रह रहकर बिचार आता कि मेरे लिए सुरिंदर जितना कुछ कर सकते थे उतना नहीं करते बे मेरी अनापती और सीधे पन का नाजाइज फाइदा उठाते है निराश होकर वो कभी कभी सुरिंदर से जगड़ना चाहती जगड़ती भी मूँ फेर कर बात करती उसे सुना सुना कर अपने भागे को कोस्ती सुरिंदर समझ जाते कि इस समय हवा का रुख बदला हुआ है बचकर निकल जाते कभी कभी गंगा इसनान या किसी मेले से लोटकर पारवती पर गहनों का उनमाद सचा जाता बो संकल्प करती कि एक बार मन की निकाल ही लूँ जो दो चार सो रूपी बचे हुए हैं उनकी कोई चीज बन वालूं कल की चिंता में कहां तक मरूं लेकिन एक छड़ में उसका ये उनमाद उरंचू हो जाता यहां तक कि लगतार सहन करने के कारल उसकी सजने के शौकी इच्छाएं मरकर मन के एक कोने में पड़ी रहती थी मगर आज पांस साल के बाद ये इच्छा जागरित हुई है इसमें बेचैनी नहीं है लेकिन बेचैनी से भी ज़्यादा दुखताई उदासी है पारवती के छोटे भाई की शादी होने वाली है उसके मायके से बुलाबा आया है इस समारों में भाग लेना जरूरी है गहनों का पैना आवश्यक हो गया इस अफसर पर सुरेंदर भी अपनी विवच्छता का बहाना ना कर सके इस समय ये उपाई भी सफल होता दिखाई नहीं दिया शाम के समय सुरेंदर बाहर से लपके हुए आये उनका चेहरा चमक रहा था उन्होंने पार्वती के हाथ में एक पोटली रख दी पार्वती ने खुल कर देखा तो पोटली में एक जड़ाओ कंगन एक चंदर हार और जुमके दिखाई दिये पार्वती कुछ सहम सी गई उसे सपने में भी उम्मिद नहीं थी कि सुरेंदर उसके लिए इतनी और ऐसी कीमती चीज़ें लाएंगे खुशी के बदले एक ब्याकुलता एक भाय का अनुबब हुआ वो डरते डरते बोली ये कितने के हैं सुरेंदर पसंद तो है ना पार्वती पहले दाम तो बताओ सुरेंदर चार सो पार्वती सच सुरेंदर मेरे पास और रूपिय कहा थे पार्वती उधार तो नहीं लेने पड़े सुरेंदर नहीं उधार के लेना पार्वती तब पसंद है सुरंदर ने बास्तविकता छिपानी चाही लेकिन अपनी विशाल हिर्देता का बखान की एबिना ना रह सके सोचा कि इन्हें क्या पता चलेगा कि इनके लिए इस समय कितने बोज के नीचे दबा जा रहा हूं बोले सच सच कहे दूं बारा सो लगे पारवती ने पती को तरसकार की दरिश्टी से देखते हुए कहा तो इतनी चीजे लाने की क्या जरूरत थी दानवीर जैसी लापरवाई के साथ सुरंदर बोले एक मुद्द के बाद जब जेवर बर्माने लगा तो कंजूसी करने बैड़ता शरम भी तो कोई चीज है पारवती ने पती की और किरतिग्यता की दरिश्टी से देखा उसमें कुछ प्यार की जहलक थी कुछ शिकायत थी कुछ गर्ब थी और कुछ परिशानी की बात थी उसने और अधिक परिशन ना किये कि कहीं कोई ऐसी बात कानों में न पढ़ जाए जिससे इन गहनों को बापस कर देना ही जरूरी हो जाए जिस विक्ति के हलक में प्यास से काटे पड़े हुए हो पो ये नहीं पूछता कि बरतन कैसा है और पानी किसने भरा है एक हपते तक पारवती एक दूसरी ही दुनिया में रही उसके अंदाज में एक शान, बातों में अभिमान और चेहरे से अमीरी जिलगती थी कितने ही ऐसे काम जिने वो पहले निसंगोच कर लिया करती थी अब उसे दूभर लगने लगे यहां तक कि अपनी नन्नी बच्ची तारा को गोद में लेते हुए भी उसे अपने कपड़े मेले होने की आशंका होने लगी लेकिन वो सौैम अपने वेवार में आए इस परिवर्तन से अंजान थी साथमे दिन उसका भाई आया और पारवती माय के चली उसने सुरेंदर से हर तीसरे दिन पत्र भेजने का आस्वासन लिया उनके सामने खड़ी घंटों रोती रही ऐसा मालूम होता था कि बिछुडने के दुख से उसका कलेजा फटा जा रहा है लेकिन खड़ से निकलते ही दिखावे की इच्छा उसके मन पर छागई वो गाली के एक जनाने डिब्बे में आकर बैठी जिसमें अधिकांश महलाएं निम्न बरगी की थी उन्होंने पारवती को आतंकित दिर्ष्टी से देखा और इधर उधर सिमट गई पारवती खिलकी के सामने जाकर ऐसे बैठी मानो इतनी आभगत उसका जन्म से दधिकार हो उसे गाली में भले खांदान की केबल एक ही महला दिखाई दी उसका चेहरा घंबीर था वो एक साफ साड़ी पैने हुए थी पैरों में सिली पर थे हाथों में चूड़ियां लेकन शरीर पर गहने के नाम पर एक तार तक ना था वो निम्न बरगी की कई महलाओं के बीच हाथ पाउं से कोड़े बैठी थी मनहीमन पारवती ने कहा निसंदे सुंदर महला है लेकन सम्मान कहा कोई बात भी तो नहीं पूचता एक कौने में दबी बैठी है शरीर पर चार गहने होते तो यही सब ओची महलाएं इसका सम्मान करती नीचे फर्ष पर पारवती के निकटी एक गरीब महला बैठी थी उसकी गोद में एक बच्चा था जो रह रहकर इतने जोर से खासता और चीख मारता की पारवती मन ही मन जुझला कर रह जाती जब उससे रहा न गया तो उसने उस महला से कहा तुम दूसरी पट्री पर जाकर बैठो इस लड़के के खासने से मुझे नीद नहीं आ रही गरीब महला ने पारवती की ओर आश्चरिये से देखा और धीरे से सरग गई रात आधी से अधिक बीत गई थी खड़कियों से ठंडी हवा आ रही थी गरीब महला ने खड़कियां बंद करनी चाही तो पारवती ने आदेशात्मक स्वर में कहा नहीं रहने दो मुझे गर्मी लग रही है धीरे धीरे बच्चे की खांसी बढ़ने लगी कुछ देर तक तो वो चिलाता रहा फिर उसका गला पड़ गया उसने दूद पीना छोड़ दिया सामने बैठी सीधी साधी महला कुछ देर तक तो बच्चे को देखती रही फिर उसने उसे गरीब महला के पास आकर बच्चे को गोद में ले लिया बच्चे की हालत खराब थी सीने पर बलगम जमा हुआ था लगता था कि निमोनिया की शुरुआत है उसने फौरान अपना बक्स खोल कर उसमें से एक दबा निकाली और हवा से बचा कर बच्चे के सीने पर हलके हाथ से मलने लगी फिर दूसरी शीसी से एक चम्मत दबा निकाल कर बच्चे को पिलाई गाली की सब महलाई आकर बच्चे के निकट खड़ी हो गई निरंतर एक घंटा तेल मालिश करने के बाद उस भली महला ने अपने बकसे से एक फलालैन का टुकडा निकाल कर बच्चे के सीने पर बान दिया बच्चा सो गया बो रात के तीन वज़े तक बच्चे को गोध में लिए एक एक घंटे पर दबा पिलाती रही बच्चे ने दूद पीना शुरू कर दिया पारवती का भाई आकर कुलियों को पुकारने लगा जब कोई कुली ना आया तो पारवती को ही अपने संदूक बिस्तर आदी उतार उतार कर भाई को देने पड़े उसकी रेशमी जोकिट चिरक गई उधर उस गंभीर सीधी साधी महला ने जैसे ही न बिस्तर उठाया तो लपक कर एक महला ने उसके हाथ से बिस्तर ले लिया दूसरी ने उसका संदूक उतार लिया तीसरी ने उसका दबाओं का बकसा उठाया और कई महलाएं उसे धरम शाला तक पहुँचाने आई बीमार बच्चे की मा बार बार उसके आगे हाथ जोड़ती और पैरों पर गिरती दूसरी महलाएं भी उससे गले मिली ऐसा लगता था मानो बे अपने किसी आत्मिये से बिछुड रही हो लेकिन किसी ने पारवती की बात भी न पूची उसके जाने से सब महलाओं को सची खुशी हुई मानो सिर से एक बला ही टल गई अब उन्हें जरा कमर सीधी करने की जगे तो मिलेगी बीमार बच्चे की मा ने तो उसे गिरना की देश्टी से देखा और मन ही मन उसे जी भरकर कोसा पारवती ने मन में कहा इस सीधी साधी औरट ने तो अच्छा ही रंग जमा लिया सभी महलाओं अनुचरी बन गई है मानो कोई मंतरी फूख दिया हो गवानों के बीच तो ऐसा हो सकता है परंतु किसी भले घर में इसे कौन खास डालेगा पारवती का मायका शहर से 60 एक बस्ती में था जिसे ना शहर कह सकते थे ना दिहाद बहां शहर की तो एक भी सुबदा ना थी मगर दिहाद के सभी कश्ट मौजूद थे ना शहर की सड़कें, लांटेने, नालिया थी पिना दिहात का बिस्तार, हर्याली और हवा, बहां का दूद शहरवाले पीते थे, सबजी शहरवाले खाते थे, लकड़ी शहरवाले जलाते थे, बहां के मजदूर काम करने शहर में जाते थे, खाने पीने की चीजें बहां शहर से आकर ही बिकती थी, पारवती के पिता के पा गर पारवती की मा फूली ना समाई, उसकी दुनिया इन्ही इने गिने मकानों और उनके निवासियों तक सीमे थी, बहां के गहने कपड़े, शादी बिहा, जगले टंटे उसके अस्तित्व की धुरी थे, वो उनमें ही वस्ती थी और उन्ही का सपना देखती थी, मुहले में क लेकर वो बागबाग हो गई, उसे साथ लेकर वो पडोसियों के घर गई, जो भी उसके कंगन और चंदरहार को देखता लोटपोट हो जाता, मा सामने बाले की सामर्त के अनुसार, उन गहनों का मूल बढ़ाती रहती थी, दो-तीन दिन पूरे महले में उन गहनों की नुमा सुना कर कहती, भला इन से पूचो, घर का सा सुख यहां कहां मिलेगा, बहां अपने मन का खाती थी, अपने मन का पहनती थी, यहां गिरिस्ती में तो मोटा महीन सब मिलेगा, मंगर बेचारी में जरा भी एट नहीं है, बही पुराना स्वभाव है, बही अलहड़पन, पार तारा तोतली बोली में कहती, हमाली है, कोई पूचता, बेटी ये कड़े किसने बनवाए, तारा कहती, मेले बाबू दीने, शादी का दिन निकट आ गया, रस्मों रिवाज होने लगे, मुहले की ओड़तें बन समरकन आने लगी, लेकिन पारवती उन सब की रानी लगती थ उसके कंगन, चंदरहार और जुमकों पर ही टिकी रहती, सब उससे दबती, उसका लिहाज करती, उसकी हां मेहां मिलाती, पारवती को ये सम्मान केवल अपने गहनों के बल पर ही मिल रहा था, बारात चलने के दिन नोते में सुरंदर नात भी आए, जब भी शाम के समय घर म आए, तो मुस्कुराकर पारवती ने कहा, आज जी चाहता है कि तुम्हारी पान फूल से सेवा करूं, मुस्कुराकर सुरंदर ने कहा, बना रही हो, पारवती नहीं सच कहती हूं, इस समय मन यही चाहता है, तुम्हारे इन गहनों ने मेरा बोल बाला कर दिया, सारे मोहले म में धाक जम गई सब की सब पानी भरती हैं ये ना होते तो जूटे भी कोई बात न पूछता अपनी जमा अपने घर में है लेकिन नेक नामी मुफ्त ऐसा सौधा और क्या होगा सुरिंदर मैं जानता तो दो एक चीजें और ले आता पारवती ओह अब तो सारे मुहले में मैं ही मैं हूँ औरत की इज़त गहने कपड़े से होती है नहीं तो अपने माबाप भी आँख से गिरा देते हैं सुरिंदर पच्छताए और गहने क्यों ना खरीद लिए बले ही दो पारवती के गहनों के चार दिन की समराज का अंत हो गया बही गहने थे बही कपड़े मगर अब उन्हें देखने में क्या आननदा था अब पूरे पूरे दिन पारवती अकेली बैठी रहती कभी कोई औरत मिलने आ भी जाती तो बस दो चार बातें करके ही अपनी रहा लेती किसी को भी अपने घर के कामकास से फुरसत ना थी ये अकेलापन पारवती को बहुत अखर था मायके से उसका मन उचाट हो गया उसे पता चल गया कि नित नए गहने बनते रहने से ही उसकी बात बनी रह सकती है पुराने तमाशे को कौन मुफ्त में देखता है कोड में पार मंगवाय जिन्होंने पारवती का रंग फीका कर दिया रही सही बात भी जाती रही रेत की दीवार भर भरा कर ढह गई एक दिन पारवती अकेली बैठी सुरंदर को पत्तर लिख रही थी कि यहां से आकर ले जाओ जरा भी मन नहीं लगता इतने में उसकी बच्पन की स खेली हुई थी उसका बिहा एक गरीब खांदान में हुआ था लेकिन उसके पती ने रंगून जाकर खूब पैसा कमाया और चार-पांस साल के बाद लोटा तो पत्नी के लिए एक मोतियों का हार लेता आया बागेश्वरी आज ही मैं के आई थी पारवती ने उसका मोतियों कन्ने में कंजूसी करे ये रोग पारवती की आत्मा में घुन की तरह लग गया उसने दूसरों के घर आना जाना छोड़ दिया मन मारे अपने घर में ही बैटी रहती उसे ऐसा लगता था कि अब और तक कि उसकी मा भी उसे तिरसकार की दृष्टी से देख रही हैं पहले ग गहने उतार कर बकसे में रख दिये और ठान लिया कि इन्हें खोलोंगी नहीं उसे इन गहनों के खरीदने पर पच्तावा होने लगा दिखावी की चाह में जिंदगी के सुक चैन में बेकार खलल पड़ गया वो बिना गहनों के ही अच्छी थी कि ये मुफ्त की उल्जन त नहीं थी घर के रूपी गमा कर ये सिरदर्द खरीदना पड़ा महगा सोधा है तीज के दिन पार्वती की मा ने कहा बेटी आज महले की सब औरतें इसनान करने जा रही है तुम भी चलोगी पार्वती ने उपेक्छा से कहा नहीं मैं नहीं जाओंगी मा चलती क्यों नहीं बरस बरस का तेवहार है सब अपने मन में क्या कहेंगी पार्वती जो चाहें कहें मैं तो नहीं जाओंगी कौार के दिन थे सुरेंदर को अभी तक छुटी नहीं मिली थी पार्वती ने जल भुनकर उन्हें कई चिट्टियां लिखी थी पर इधर दो हफ़ते से पत्र श्टार रहता था बैद और हकिम पत्θर के देपता बने हुए थे एक दिन पार्वती की माने कहा बेटी आज शीद्ला देवी आ रही है चलो उनसे मिलायें पार्वती शीद्ला देवी कौन है माँ ये तो नहीं जानती मगर कभी कभी इहां आया करती है औरत क्या है देवी ह पार्वती क्या करती है? मा यहां तो जब आती है बीमारों की दबादारू करती है और किसी से एक पैसा भी नहीं लेती पार्वती तो घर की मालदार होंगी मा नहीं सुनती हूं कि सिलाई करके गुजर बसर करती है बिहा के दिन ही पती हैजे से मर गया उसका मूँ तक नहीं देखा तब से इसी भाती काम कर रही है पारवती तो क्या अभी उम्र अधिक नहीं है मा नहीं अभी उम्र ये क्या है नारायन ने शकल सूरत दी है बैसा ही सौभाव है किसी महल में होती तो महल जगमगा उठता ऐसी हसमुख ऐसी मिलंसार की पास से हटने को मन नहीं होता जब तक यहां रहती है भीड लगी रहती है पूरा महल लगे रहता है इतने में महरी ने आकर कहा बहु जी शीतला देवी आई है और पाट साला में बैटी हुई लड़कियों से कुछ पूँच रही है कई लड़कियों को तो इनाम भी दिये है मैं भी जाती हूँ जरा दर्शन कराऊं मा ने कहा अरी तू पानी तो भर दे ना जाने कब तक लोटेगी महरी अभी लोटी आती हूँ कहीं ऐसा नहो की चली जाए महरी के जाने के एक घंटे बाद पार्वती की भई मोतियों कहार वाली सहली आकर बोली चलो बहन शीतला देवी से मिलाएं महले की सभी ओरतें जा रही है पार्वती को भी उतकंठा हुई तारा को एक अच्छी सी फिरोक पहना दी परंतु स्वयम भई सादी सी साडी पहने हुई शीतला से मिलने चली गहने नहीं पहने जब दोनों सहलिया पाट साला में पहुँची तो औरतों और बच्चों की भीड जमा थी शीतला देवी जमीन पर बैटी हुई बच्चों को देख रही थी और बकसे से निकाल निकाल कर दबा देती जाती थी मानो पेडों की छाओं में एक उजला कुंड था बैसा ही मौन, गंभीर, शान्तिमे और सुन्दर शीतला की आँखों से एक चित्ता करसक पवित्रता जहलक रही थी पारवती ने उसे पहचाल लिया ये वही सीधी साधी महला थी जिसे उसने गाड़ी में देखा था पारवती ने देखा कि इस औरत के सामने मैं कैसी निकरिष्ट हूँ और मैं ही नहीं महले की बे सभी औरतें जो गहनों से गोड़नी की भाती सजी हुई थी इस औरत के सामने सेवकाओं की भाती खड़ी है यदि ये सबी अपने को सोने से मड़वा लें तो भी क्या क्या इनका ऐसा सम्मान हो सकता है इस से बात करके कौन नहाल नहीं हो जाता और जो बीमार हैं बेतो मानो बिनादाम के ही गुलाम है सच मुच इसी का नाम सम्मान है ये किया कि चार औरते आवें और आखें मटका मटका कर हमारे गहनों का बखान करने लगें मानो हमारा शरीर नहीं बलकि गहनों की नुमाईश का मैदान हो आज से एक महीना पहले शायद इस पिरकार की विचार पारवती के मन में न भरते लेकिन आजकल गहनों से उसका मन फिरा हुआ था सामान रूप से दार्शनिक विचारों के मूल में निराशा और उदासी ही होती है पारवती चितर लिखिस से खड़ी शीतला देवी का तोर तरीका बात करने का ढग और आत्मिता पूर्ण ब्यभार ध्यान से देखती रही वो सोचती थी ये औरत कितनी सुंदर है लेकिन इसके साथ ही इच्छाओं से कितनी मुक्त मैं सम्मान की भूकी हूँ लेकिन मैं जिसे सम्मान समती थी वो यथार्थ से कितना दूर है मैं अभी तक छाया के पीछे ही भाग रही थी आज उसका बास्तिविक रूप दिखाई दिया है जब शाम ढल गई और भीर छटी तो शीतला देवी की दिरिश्टी पारवती पर पड़ी वो उसे ततकाल पहचान कर बोली बेहन तुम्हें तो मैंने रेल गाली में देखा था पारवती ने कहा हाँ उस दिन मैं यहां आ रही थी शीतला देवी ने पारवती को सर से पाउं तक देखा और फिर उसकी सहली बागेश्वरी की और पिर्शन वाचक दिर्श्टी से देखा मुस्कुराकर बागेश्वरी ने कहा कुछ दिनों से गहने नहीं पहनती शीतला क्या गहनों से नाराज है बागेश्वरी इनका मन ही जाने पारवती आप भी तो नहीं पहनती शीतला मुझे मैं एसर ही कहां मैं तो भिकारिन हूँ बहनों की सेवा करती हूँ और पुन्य के मारग में बेजो कुछ भी दे देती हैं उसी से अपना पेट पालती हूँ पारवती मुझे भी अपने जैसी भिकारिन बना देजिए शीतला देवी हसकर उट खड़ी हुई और बोली भीक मागने से भीक देना बहुत अच्छा है रात में जब पारवती लेटी तो शीतला देवी का दमकता चेरा उसकी आँखों में नाच रहा था जो उसके मन को खीचे लेता था उसने सोचा क्या मैं शीतला देवी बन सकती हूँ ततकाल सुरेंदर उसके सामने आकर खड़े हो गए तारा रो रोकर उसकी गोद में आने के लिए मचलने लगी जीवन की इच्छाओं की एक बाड़ ही उट खड़ी होकर टक्कर मानने लगी नहीं शीतला देवी बनना मेरे बच में नहीं लेकिन मैं एक बात कर सकती हूँ और भो अवश्च करूंगे एक इस अपता में पारवती अपनी ससुराल आ पहुची सुरंदर ने उसका मुरजाया मुँ देखा तो आशरीय से बोले गहनों से रूट गएं क्या पारवती पुराने हो गए नए बनवा दो सुरंदर अभी तो इनी का हिसाब चुकता नहीं हुआ पारवती मैं एक उपाई बताती हूँ इन गहनों को बापस कर दो बापस तो हो जाएंगे ना सुरंदर हाँ हाँ क्यों नहीं तो कल बापस कराना सुरेंदर पहनोगी क्या पारवती दूसरे गहने बनवाँगी सुरेंदर और रूपिय कहा है पारवती उन्हों गहनों में रूपिय नहीं लगेंगे सुरेंदर मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा पारवती ये गहने जी के जंजाल है इनसे मन भर गया इन्हें बेच कर किसी बैंक में जम्मा कर दो, हर महीने मुझे उसका ब्याज दे दिया करना सुरंदर्ण ने बात हसी में उड़ानी चाही लेकिन पारवती के खाव भाव से ऐसा दिरल संकल्प पिरकट होता था कि बे उस विशय में गंभीरता से बिचार करने पर विवश हो गए दूसरे महीने में शीतला देवी के नाम बारह रूपिय का एक गुमना मनी आउर्डर पहुँचा कूपन में लिखा हुआ था ये तुछ धंडराशी सुएकार कीजिए ईश्वर के इच्छा होई तो ये धंडराशी इस थाई रूप से पिर्ती महा मिलती रहेगी आप इसे जिस भाती चाहें खर्च करें अपसे दुआएं ही मेरा आभूसर होंगी ये धातू के टुकड़े तो जी के जंजाल है इनसे मेरा मन भर गया है तो दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना अच्छी लगी हो तो फिली जिसे लाइक शेयर और हमारे चैनल को सबस्क्राब जरूर करना मिलते हैं अगली किसी नई कहानी में